लगातार दो बार से अधिक किसी को कॉल ने करें यदि वे आपकी कॉल नहीं उठाते तो मान ले कि इस वक्त उसके पास कुछ महत्य पूर्ण कारिया है वह दन पहले ही लोटाई जो दूसरे वक्ति के याद दिलाने या मांगने से पहले ही लिया हो यह आपकी इमानदारी और चरित्तर को दरसाता है जब कोई आपको लंच या डिनर दे रहा हो तो कभी भी मेनू पर महंगे पकवान का ओडर ने करें यदि संबव हो तो उन्हें ही आपके लिए अपनी परसंद का ओडर करने के लिए कहीं अपने पीछे आने वाले वक्ति के लिए हमेसा दरवाजा खोलें इससे कोई फ्रक नहीं पड़ता कि वो लड़का है लड़के सीनियर है या जूनियर है आप सर्वेजनिक रूप से किसी के साथ अच्छा वेवार करें तो वो आपके साथ अच्छा वेवार करेगा जिदि आप किसी दोस्त के साथ टेक्स लेते हैं और वो अभी बुगतान कर रहा है तो अगली बार आप बुगतान करने का प्रयास करें तो इससे आपकी इमेज बढ़ेगी सभी परकार के विचारों को सम्मान करें याद रखे कि आपके लिए जो च्छे दीख रहा है वो सामने से आने वाले लोगों के लिए इन्हों दिखाई देगा यदि आप किसी को चिडाते हैं और वो इसका आनन नहीं लेते तो इसे रोकें फिर कभी ऐसा ना करें जब कोई आपकी मदद करें तो उसे दन्यवाद जरूर गहें जिससे उसे अच्छा लगेगा जब कोई आपको अपने मोबाइल पर एक फोटो दिखाता है तो सुआ उसको मोबाइल के दाएं बाएं सुआई ना करें आपको नहीं पता कि आगे उसकी निजी फोटो है जब तक आपसे पूछा ना जा कभी भी बिना मांगे सलाह ना दे उससे आपकी इंसलेट हो गई अपने दूप के चसमें आटा दें जिस समय आप किसी से सड़क पर बात कर रहे हैं यह सम्मान की निसानी है नेत्र संपरक आपके भासन को मैत्ते पून बना देता है जब भी आप गरीबों के बीच बैठे हो तो अपने धन के बारे में कभी भी बात ने करें और नहीं उनको दिखावा करें कि हमारे पास यह चीज है यह पोश्ट दूसरे लोगों साथ साजा करें जो आपने सीखा है उसको भी कुछ सीखने में मदद मिलें